नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हमारे पास है digital volt meter. आप एनालॉग voltmeter बहुत स्टेबलाइजर में देखे होंगे और एनालॉग मल्टी voltmeter जल्दी से ख़राब भी हो जाते हैं, लेकिन ये जो voltmeter है ये जल्दी ख़राब होने वाला नहीं, क्योंकि इस पर जो है आपका 500 वोल्ट तक ये वोल्टेज बताता है, यानी साढ़े चार सौ वोल्ट तक भी अगर सप्लाई आती है तो ये जल्दी ख़राब होने वाला नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम इसे टेस्ट करके दिखाएंगे ये कैसे काम करता है और कहाँ आप इसका यूज कर सकते हैं, और साथ ही साथ इसका प्राइस भी बताएंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अभी मेरे पास दो पीस है बचा हुआ, और हम सबसे पहले इसका कनेक्शन करते हैं कि यहाँ देखिए दो यहाँ जो पार्ट दिए, दो यहाँ वायर दिए गए हैं इधर से और इधर से दो पॉइंट। यहाँ पे आप यक्स वन और यक्स टू पे यहाँ पे दोनों वायर को यहाँ जोड़ना होगा। तो आइए फटाफट हम दोनों पे वायर जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ वायर जोड़ने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ जो दोनों स्क्रू लगे हुए हैं इन दोनों को आपको ढीला कर लेना है। दोनों को ढीला कर लेने के बाद अब एक देख सकते हैं यहाँ साइड में यहाँ प्लेट दी गई है, यहाँ इस तरह से आपको डाल के और यहाँ इसे टाइट कर देंगे। तो आइए दोनों हम फटाफट टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने दोनों वायर टाइट कर दिया। दोस्तों चूँकि ये एसी से चलता है इसलिए आपको वायर जोड़ते हुए प्लस और माइनस का कुछ भी ध्यान नहीं रखना है, आप जिधर चाहे उधर जोड़ सकते हैं। तो अब हम इसे सप्लाई देते हैं। और दोस्तों इसका यूज आप बोर्ड में भी कर सकते हैं, अपने मेन घर के मेन बोर्ड जो उस पर भी यूज कर सकते हैं। और ये पूरा करेक्ट वोल्टेज आपको बताता है। यहाँ आप देख सकते हैं दो सौ बत्तीस वोल्ट, देखिए यहाँ दो सौ बत्तीस वोल्ट यहाँ सप्लाई बता रहा है। यहाँ पे देखिए दो सौ बत्तीस वोल्ट दिखा रहा है। जैसे आपका वोल्टेज घट घटेगा बढ़ेगा ये घटता बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो अभी हम इसको multimeter से आपको टेस्ट करके दिखा रहे हैं कि यहाँ दो सौ बत्तीस वोल्ट दिखा रहा है, तो यहाँ पे कितना सप्लाई ये दिखाता है। तो multimeter को हम एसी के साढ़े सात सौ वोल्ट पे सेट कर लिए हैं और यहाँ हम इसे अब दोनों यहाँ जो वायर हमारा जुड़ा हुआ है उस दोनों पे हम यहाँ सप्लाई लगा के चेक करेंगे। आप देख सकते हैं दो सौ बत्तीस तैंतीस वोल्ट multimeter भी हमारा शो कर रहा है। तो यहाँ पे हमारे इस voltmeter में और multimeter में दोनों में सेम वोल्ट है, यहाँ कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो मैं इसका यूज एक बोर्ड में भी किया हूँ, आपको बोर्ड में दिखा देता हूँ। देखिए मैंने बोर्ड में कुछ इस तरह से यहाँ बोर्ड में सेट किया, बीच में यहाँ ये voltmeter है, बाकी यहाँ स्विच सॉकेट सभी लगे हुए हैं। तो यहाँ ये बोर्ड में लगा देने के बाद इसकी खूबसूरती भी खूबसूरत भी लगता है और ये आपको वोल्टेज भी हमेशा एक्यूरेट बताता रहेगा। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो हमको ये अपने मार्केट में पचहत्तर रुपये का ये voltmeter हमको मिला है। आपके मार्केट में अगर ये मिलता है तो कितने का मिलता है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों इस voltmeter का, digital voltmeter का ईज़िली आप किसी बोर्ड वगैरह में यूज कर सकते हैं। हमको काफ़ी अच्छा लगा और इसमें लगाने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इसको टाइट करके और पीछे दो यहाँ जो यहाँ पॉइंट दिए गए हैं, इन दोनों पॉइंट पे आपको दोनों वायर जोड़ देना है और ये voltmeter आपको हम वोल्ट हमेशा बताता रहेगा। तो यहाँ देखिए आपको कसने के लिए भी यहाँ देखिए पीछे एक नट दिया गया है, आप अपनी इच्छा अनुसार इसे जहाँ चाहे वहाँ सेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।